हेलो एवरीवन, आज फिर एक देखते हैं JEE mains 2023 का सवाल। ये पूछा गया था 24 जनवरी 2023 shift2 में। ये quadratic equation का सवाल है, इलेवेंथ के सिलेबस से है। आप देखेंगे कितना सिंपल तरीके से इस सवाल को आप बना सकते हैं। बस बेसिक नॉलेज, नॉलेज आपके पास होना चाहिए, एकदम सिंपल तरीके से। देखिए क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन कह रहा है number of real solution of equation 3 times of x square plus 1 upon x square minus 2 times of x plus 1 upon x plus 5 is equals to 0 is. Options दिया हुआ है, मतलब इस इक्वेशंस के कितने सॉल्यूशन होंगे ये हमको फाइंड करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर आप quadratic equation को स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखिए। तो यहाँ देखिए x plus 1 upon x है और यहाँ x square plus 1 upon x square है। तो यहाँ पर आप एक सिंपल सा फॉर्मूला लगा दीजिए, a square plus b square बराबर होगा ए प्लस बी का whole square minus 2 times of a into b. तो आप x square plus 1 by x square को क्या लिख सकते हैं, ये एक्स का होल स्क्वायर है, ये 1 बाई एक्स का होल स्क्वायर है, तो हो गया a square plus b square. इसको आप लिखेंगे ए प्लस बी का होल स्क्वायर यानी x plus 1 by x का whole square minus 2 into a into b, a के जगह पर एक्स है, बी के जगह पर 1 बाई एक्स है, एक्स कैंसिल हो गया। तो आप लिख सकते हैं इसको x plus 1 by x का होल स्क्वायर माइनस 2। अब हम इक्वेशन को लिखते हैं अच्छे तरीके से। इक्वेशन को, इक्वेशन हो गया 3 times of x square plus 1 upon x square, उसके बदले में आप लिख देंगे x plus 1 by x का होल स्क्वायर माइनस 2, और यहाँ है minus 2 times of x plus 1 by x अब plus 5 is equals to 0। अब आप इस x plus 1 by x को मान लीजिए y, let x plus 1 by x is equals to y. तो ये आपका सवाल हो जाएगा 3 times of y square minus 2। ये देखिए x plus 1 by x को आपने y माना है तो इसका होल स्क्वायर हो गया, यानी y का स्क्वायर हो गया। अब minus two, minus two times of y अब plus 5 is equals to 0। अब ये हो जाएगा, फर्दर एक्सपेंड करेंगे आप तो 3 y square minus three two जा six minus two y plus five is equals to 0। तो ये मिल जाएगा आपको 3 y square minus two y और माइनस वन बराबर 0।
Three y square minus two y और माइनस वन बराबर ज़ीरो। अब देखिए ये quadratic equation आ गया। ध्यान दीजिए, quadratic equation में क्लास में हमेशा हम ट्रिक्स पर फोकस करते हैं। आपको बताए हुए हैं कि अगर कोई equation a x square plus b x plus c बराबर ज़ीरो ऐसा हो कि a plus b plus c बराबर ज़ीरो हो जाए तो इनका एक रूट होगा वन और दूसरा रूट होगा सी बाई ए। यहाँ पर आप देखिए इस quadratic equation में ए का वैल्यू है थ्री, बी का वैल्यू माइनस टू, सी का वैल्यू माइनस वन, तो a plus b plus c बराबर हो गया ज़ीरो। इसका मतलब इनका रूट्स जो है वो हो गया, एक हो जाएगा वन और दूसरा होगा सी बाई ए यानी माइनस वन बाई थ्री। एक हो गया वन और एक हो गया माइनस वन बाई थ्री। ये जो वैल्यू मिला ये किसका वैल्यू मिल गया, वाई का। तो वाई का वैल्यू हो गया वन और माइनस वन बाई थ्री। अब यहाँ ध्यान दीजिए दूसरे ट्रिक्स पर, वाई आपने किसको माना है, तो x plus one by x को माना है। अब ये देखिए ये क्या है, कोई नंबर और उसके रेसिप्रोकल का जोड़। तो आप जानते हैं कि कोई नंबर और उसके रेसिप्रोकल का जोड़ हमेशा या तो आपको दो से बड़ा होगा या आपको माइनस दो से छोटा होगा। ये ध्यान दीजिएगा, कोई नंबर और उसके रेसिप्रोकल का जोड़ दो से बड़ा होगा या माइनस दो से छोटा होगा। कहने का मतलब ये हुआ कि कोई नंबर और उसके रेसिप्रोकल का जो जोड़ है वो माइनस दो से प्लस दो के बीच में कभी नहीं होगा, या तो माइनस टू से छोटा होगा या प्लस टू से बड़ा होगा। ठीक उसी प्रकार से जैसे सेक थीटा का मान माइनस वन से वन के बीच में कभी नहीं होता है, या तो माइनस वन से छोटा होगा या प्लस वन से बड़ा होगा। ये नंबर ध्यान दीजिएगा, इसको आप अरिथमेटिक ज्योमेट्रिक मीन से भी बना सकते हैं, एम जी एम थ्योरी से, या फिर इसको साबित भी कर सकते हैं दूसरे तरीके से भी। तो आप यहाँ से अंदाज लगाइए और सवाल सेकेंडों में बनाइए कि ये जो y है यानी x प्लस वन बटा एक्स है, इसका दो वैल्यू है वन और माइनस वन बाई थ्री, यानी x plus one by x जो है ये हम जानते हैं कि माइनस दो से छोटा होगा और प्लस दो से बड़ा होगा, यानी वन जो है और माइनस वन बाई थ्री ये इन दोनों के बीच में है। माइनस वन बाई थ्री और वन जो है वो माइनस टू और प्लस टू के बीच में है, और इसके बीच में तो इसका मान होता ही नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि इस इक्वेशन का कोई भी रूट नहीं होगा, कोई रियल रूट नहीं होगा। तो आंसर होगा नो।
रियल रूट। बेहद आसान सवाल जो हमारे क्लास के डायरेक्ट कॉपी से है, नोट से है। इस दोनों ट्रिक्स का चर्चा ज़िक्र बार बार अपने क्लास में करते हैं। एक यह कि कोई नंबर और उसके रेसिप्रोकल का जोड़ कभी भी माइनस दो से दो के बीच में नहीं होता है। और दूसरा बात कि अगर किसी quadratic equation में a plus B plus C बराबर ज़ीरो हो जाए तो इनका रूट्स होगा वन और सी बाई ए। ये दोनों ट्रिक्स को मिला करके ये सवाल बताया, पूछा गया है। और ये दोनों सवाल इस साल यानी 2022-24 सेशन में जो मेरे यहाँ एडमिशन लिए हैं, उनके इलेवेंथ के कॉपी में ये दोनों ट्रिक्स बहुत ही अच्छे तरीके से बताया गया है कई एक जगहों पर। उम्मीद है कि ये सवाल आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए। कंसेप्ट आपको यदि बेहद शानदार लगता हो तो इसे दोस्तों में भी शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.